हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा बारह के रसायन विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आपके पूरे पेपर यानी पूरे बुक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इन प्रश्नों को अच्छी तरह से पढ़ती हैं, लगाती हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट चांस है कि आप सत्तर नंबर में से कम से कम इन्हीं क्वेश्चनों में से पैंसठ नंबर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। देखते हैं प्रश्नों की ओर। सबसे पहले पहला प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण है, शाटकीय दोष और फ्रैंकेल दोष में क्या अंतर होता है? क्या कहा है कि शाटकीय दोष और फ्रैंकेल दोष में क्या अंतर है, यह प्रश्न आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्वेश्चन है कि अंतः केंद्रीय घनीय तथा फलक केंद्रीय घनीय तंत्र की संकुलन क्षमता ज्ञात करना है। आपको इनकी संकुलन क्षमता ज्ञात करके ही जाना है, तभी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह दो नंबर का क्वेश्चन आपके लिए मिल जाएगा और यह भी दो नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। शाटकीय दोष और फ्रैंकेल दोष में अंतर, अंतः केंद्रीय तथा फलक घनी केंद्रीय तंत्र की संकुलन क्षमता ज्ञात कीजिए। उसके बाद है प्रश्न, अणुसंख्य गुणधर्म हिमांक के अवनमन परासरण दाब को ज्ञात करना है। अणुसंख्य गुणधर्म के हिमांक के अवनमन प्रसारण दाब और राउल्ट का नियम, जो कि आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर के लिए राउल्ट का नियम बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद है कि कोलराउश का नियम तथा विशेष कोलराउश का नियम बताना है। राउल्ट का नियम और कोलराउश का नियम, यह दोनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जितनी भी आपके पास अपक्रिया है, शून्य कोट की अपक्रिया, प्रथम कोट की अपक्रिया, शून्य कोट की अपक्रिया और प्रथम कोट की अपक्रिया के लिए वेग समीकरण भी आपके लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। यानी वेलोसिटी इक्वेशन आपको ज्ञात करके जाना किसका, शून्य कोट की अपक्रिया और प्रथम कोट की अपक्रिया की। उसके बाद दिया है अपक्रिया के वेग को प्रभावित करने वाले कारक को ज्ञात करना है। अपक्रिया के वेलोसिटी को कौन-कौन कारक प्रभावित करते हैं उसके बारे में आपको लिखना है। उसके बाद है हेनरी का नियम उदाहरण सहित देना है। हेनरी का नियम उदाहरण सहित और नष्ट का समीकरण आपको ज्ञात करना है। नष्ट का समीकरण आपके लिए दो नंबर का है, एक नंबर का, या हेनरी का नियम आपको लिखना है। हेनरी का नियम, राउल्ट का नियम, ये दोनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और कोलराउश का नियम और नष्ट समीकरण बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उसके बाद है इलेक्ट्रोड विभव तथा मानक इलेक्ट्रोड विभव में का क्या अंतर है, या इलेक्ट्रोड विभव तथा मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या होता है, इसके बारे में आपको लिखना है। आपको सभी प्रश्नों को देखने के लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी आपके लिए महत्वपूर्ण होगा, नहीं तो आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपके लिए बहुत हानि हो जाएगी। देखते हैं प्रश्न दिया है कि स्वर्ण संख्या पर टिप्पणी लिखना है। स्वर्ण संख्या पर टिप्पणी आपके लिए दो नंबर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और कहा है कि द्रव स्नेही क्लोराइड तथा द्रव विरोधी क्लोराइड में अंतर भी ज्ञात कर या इनके बारे में पूछ सकता है, द्रव स्नेही क्लोराइड और द्रव विरोधी क्लोराइड। और अक्रिय गैस का उपयोग आपको लिखना है कि अक्रिय गैस का उपयोग कहाँ होता है, संक्रमण तत्व क्या होता है उसके बारे में लिखना है, संक्रमण तत्व और लेंथेनाइड और एक्टिनाइड तत्वों के बारे में आपको लिखना है कि लेंथेनाइड क्या होता है और एक्टिनाइड क्या होता है। हैलोजन परिवार के तत्व आपको बताना है कौन कौन हैलोजन परिवार के तत्व होते हैं। उसके बाद फैराडे का विद्युत अपघटन नियम, फैराडे का विद्युत अपघटन नियम भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है तीन नंबर के लिए। तीन नंबर के लिए फैराडे का विद्युत अपघटन नियम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद अपक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर ज्ञात करना। अपक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर, भौतिक तथा रासायनिक अधिशोषण में क्या अंतर होता है, आपको अंतर भी याद करके जाना है। अपक्रिया की कोटि आणविकता में, भौतिक तथा रासायनिक अधिशोषण में क्या अंतर है, धात्विक तथा वैद्युत अपघटनी चालक में क्या अंतर है, क्या है धात्विक तथा वैद्युत अपघटनी चालक में क्या अंतर है। और आपके लिए मोलरता, मोललता, मोल प्रभाज की परिभाषा, उसका सूत्र और उस पर आधारित अंकित प्रश्नों को आपको हल करके जाना है। यहाँ से आपके लिए पाँच नंबर फिक्स हो जाएगा, मोललता, मोलरता, मोल प्रभाज, इन तीनों से। उसके बाद है हार्डी सोल्जे का नियम, यह भी आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हार्डी सोल्जे का नियम। उसके बाद है अपक्रिया की कोटि, प्रथम कोटि की अपक्रिया और शून्य कोटि की अपक्रिया को आपको याद करना मैंने पहले ही बता दिया, और इसका वेग समीकरण भी आपको याद करके जाना है। उसके बाद है टिंडल प्रभाव, ब्राउनियन गति और अपोहन क्या होता है। टिंडल प्रभाव, ब्राउनियन गति, अपोहन क्या होता है, इन पर आपको टिप्पणी भी पूछ सकता है। उसके बाद फास्जीन बनाने की विधि का आपको वर्णन करना है, आपको प्रयोगशाला विधि भी याद करके जाना है। फास्जीन बनाने की विधि, हाइबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण कैसे किया जाता है, इसको याद करके जाना है। आपको प्रयोगशाला विधि आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। संपर्क विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण अथवा शीर्ष कक्ष विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण, ये प्रश्न आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तीन नंबर या पांच नंबर के लिए प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। प्रयोगशाला विधि पांच नंबर अपना फिक्स कर लीजिए। संपर्क विधि और का सल्फ्यूरिक अम्ल और शीर्ष कक्ष द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण। उसके बाद ओजोन गैस का निर्माण कैसे होता है, इसको चित्र सहित बताना है। ओजोन गैस का निर्माण, प्रयोगशाला में फार्मिक अम्ल का निर्माण कैसे होता है, प्रयोगशाला में फार्मिक अम्ल का निर्माण आपको ज्ञात करना है। प्रयोगशाला विधि में फास्जीन, फास्जीन बनाने की विधि, हाइबर विधि, संपर्क विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल, शीर्ष कक्ष द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल, ओजोन गैस का निर्माण, प्रयोगशाला में फार्मिक अम्ल का निर्माण और डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, एथिल एल्कोहल बनाने की विधि और एसीटोन बनाने की विधि आपको प्रयोगशाला विधि याद करके जाना है। आपके लिए पांच नंबर फिक्स हो जाएंगे। उसके बाद यह एसीटोन बनाने की विधि और एसीटोन बनाने की विधि, ओस्टवाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण, ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण भी I am P question है। क्या है? भी I am P question है, ओस्टवाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण। उसके बाद कार्बोहाइड्रेट का का निर्माण और वर्गीकरण करना है, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण और वर्गीकरण करना है। ग्लूकोज की संरचना आपको बना के जाना है, एक नंबर आपके लिए इसके लिए फिक्स हो जाएगा, एक नंबर यहाँ से अपना फिक्स कर लीजिए। उसके बाद विटामिन तथा इसके स्रोत और इसके कमी से होने वाले रोगों को आपको याद करके जाना है। प्रयोगशाला विधि में क्लोरोफार्म का निर्माण, प्रयोगशाला विधि में क्लोरोफार्म का निर्माण और प्रयोगशाला विधि में एथिल ब्रोमाइड का निर्माण। आपके लिए प्रयोगशाला विधि में हाइबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण, संपर्क विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल का निर्माण, शीर्ष कक्ष विधि द्वारा सल्फ्यूरिक अम्ल, ओजोन गैस का निर्माण, प्रयोगशाला में फार्मिक अम्ल का निर्माण, डाई एथिल ईथर बनाने की विधि, एथिल अल्कोहल बनाने की विधि, एसीटोन बनाने की विधि और ओस्टवाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण और आपको प्रयोगशाला में क्लोरोफार्म का निर्माण और एथिल ब्रोमाइड का निर्माण आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखते हैं कि टिप्पणी किन किन पर पूछ सकता है। टिप्पणी की बात करते हैं तो पेप्टाइड बंध आपको याद करना है। पेप्टाइड बंध क्या होता है, एमिनो अम्ल पर टिप्पणी पूछ सकता है, कार्बोहाइड्रेट पर, रोगाणु जनित रोग पर और पेप्टीकरण पर, स्कंदन पर और वैद्युत कण संचलन पर। इस पर आपको टिप्पणी याद कर जाना हो। प्रशांतक पर, प्रतिजैविक पर, टिंडल प्रभाव, ब्राउनियन गति, स्वर्ण संख्या आपके लिए यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। स्वर्ण संख्या, अक्रिय गैस, फ्रेयान, लेंथेनाइड संकुचन। आपको अगर सब नहीं याद हो तो आपको पेप्टाइड बंध और पेप्टीकरण, स्कंदन, वैद्युत कण संचलन, प्रशांतक, टिंडल प्रभाव, ब्राउनियन गति और स्वर्ण संख्या, इन सबको याद करके बहुत महत्वपूर्ण है। इसके लिए आपको दो नंबर मिलेगा। दो नंबर के लिए आपको इसको याद करके जाना ही जाना है। उसके बाद आपके लिए अभिक्रिया, कौन कौन सी अभिक्रिया पूछ सकती है, तो महत्वपूर्ण अभिक्रिया के बारे में देखते हैं। तो राइमर टीमर अभिक्रिया भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसको आपको इस तरह पूछ सकता है कि राइमर टीमर रिएक्शन यानी आरटीआर रिएक्शन क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है कि राइमर टीमर रिएक्शन क्या होता है। उसके बाद ही कार्बिल एमीन अपक्रिया क्या होता है, कार्बिल एमीन अपक्रिया को बताना है। स्मिट अपक्रिया क्या होती है उसके बारे में वर्णन कीजिए। वुर्ट्ज अपक्रिया क्या होती है उसके बारे में लिखना है। ल्यूकास परीक्षण क्या होती है। इन सब अपक्रिया को मैंने वीडियो बनाकर वीडियो अपलोड कर दिया है, आप चैनल में जाकर देख सकते हैं या हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है वहां से भी देख सकते हैं, और कमेंट में मैंने इसका लिंक पिन कर दिया है वहां पर भी आप जाकर देख सकते हैं। आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट यानी आपके लिए अब सुविधा प्रोवाइड कर दी गई है। उसके बाद वुर्ट्ज अपक्रिया, ल्यूकास परीक्षण भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। कोल्बे अपक्रिया क्या होती है, कोल्बे अपक्रिया, कैनिजारो अपक्रिया भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। कैनिजारो अपक्रिया, गाटरमैन अपक्रिया, मैं आशा करता हूं कि आप सब इन अपक्रिया को तैयार कर लिए होंगे, आपको याद ही होगा। एक बार आपको रिवीजन करना है केवल इन सब अपक्रिया को जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको रिवीजन कर लेना। आप तो दो दिन में पूरी किताब को नहीं पढ़ सकते, इसलिए महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण को आपको पढ़ना जरूरी होता है। उसके बाद हॉफमैन अपक्रिया क्या होती है, गाटरमैन अपक्रिया क्या होती है, सेंडमायर अपक्रिया क्या होती है, बहुत महत्वपूर्ण है। Sandmeyer, Hofmann, Gattermann, Cannizzaro, Kolbe, Lucas, Wurtz और स्मिट, कार्बिल और राइमर टीमर अपक्रिया आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद है हुन्स डीकर अपक्रिया क्या होती है, हुन्स डीकर अपक्रिया को तैयार करके जाना है। एडोल संघनन क्या होता है, एडोल संघनन को तैयार करना है। फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया क्या होती है, रोजनमुंड अपक्रिया क्या होती है, एटार्ड अपक्रिया क्या होती है, क्लेजन अपक्रिया, सैलिसिलिक अम्ल बनाने की विधि जो कि आरटीआर में बनता है सैलिसिलिक अम्ल, राइमर टीमर अपक्रिया में इसका उपयोग भी आपको याद करके जाना है। परकिन अपक्रिया आपको करना है और गाटरमैन आप याद करके जाना है। इसके बाद आपको ये भी याद करना है कि आपको क्या होता है, क्या होता है आपके लिए तीन नंबर फिक्स होगा, दो नंबर फिक्स होगा, क्या होता है और कैसे प्राप्त करेंगे, कैसे प्राप्त करेंगे आपके लिए महत्वपूर्ण है। और आपको I P S C, I U P S C नाम याद करके जाना है, जो कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में दिया रहता है। आपको दो नंबर फिक्स हो जाएगा आपको I P S C name से। इन सभी प्रश्नों को आप तैयार कर लेते हैं तो आप सत्तर में से, मेरी हंड्रेड प्रतिशत गारंटी है कि आप सत्तर में से पैंसठ नंबर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। पैंसठ में से या सत्तर में से सत्तर नंबर भी आप प्राप्त कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर।